अर्थ्राइटिस याने गटिया का नाम तो आपने सुना ही होगा गटिया एक सूजन सम्बंदी डिसॉडर है जो शरीर में हड्यों के जोडों के आसपास के टिशूस को प्रभावित करता है जिसे जोडों में दर्थ, कड़क पन और चलने पिरने में प्रॉब्लम होती है गटिया के सोच से जादा प्रकार मौजूद है लेकिन सबसे आम है ओस्टियो आर्थ्राइटिस और रुमेडियर गटिया रुमेडियर गटिया, एकलोंजिक, स्पॉंडियलाइटिस और लिूपस जैसी सूजन से संबंधित है वही दूसरा प्रकार ओस्टियो आर्थ्राइटिस है जो गटिया का एक सामाने प्रकार है जो दुनिया भर में लाखों लोगों को प्रभावित करता है बता दे कि गटिया के लिए कोई विशेश इलाज नहीं है इसके इलाज का तरीका गटिया के प्रकार प्रणिपर करता है इसलिए गटिया के संकीत और लक्षनों को समझना काफी ज़रूदी है चले जानते हैं गटिया के लक्षनों के बारे में गटिया की शुरुवात में हातों में दर्द महसूस होता है इसके बाद दीरे-दीरे सुबह-शाम जोडों में अकडन और सूजन जिसे लक्षन दिखाई देने लगते हैं हातों को काम करने में दिक्कत होने लगती है विशिशगों का कहना है कि हड्यों और जोडों को खराब होने से बचाने के लिए जरूरी है कि शुरुवात में ही इसका इलाज हो जाए चलिए बात करते हैं गटिया के इलाज के बारे में गटिया से बचने के लिए हर एक व्यक्ति को पोशन से भरा संतुलित आहार लेना चाहिए धुम्रपान से बचना चाहिए क्योंकि इससे गटिया का खत्रा बढ़ता है अगर कोई व्यक्ति इस बिमारी से पीडित हो गया हो तो ऐसे व्यक्ति को अपनी जीवन्चेली को बदलना होगा गटिया से पीडित लोगों को मास पेश्यों को मजबूत और जोडों को लचीला बनाये रखने के लिए नियमित रूप से व्यायाम भी करना चाहिए पलाल कलेता ही धन्डेवाद